दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ ज़रूरी बात बताना चाहूँगा। Gizmo Gyan के नाम से कोई और नकली आईडी बनाकर फ्रॉड कर रहा है, जिससे आपको बच के रहना है। एक तो ये चैनल है जो आप देख सकते हैं स्क्रीनशॉट। अब ये बंदा क्या कर रहा है, जो मेरी वीडियो है सैमसंग ए सेवेंटी थ्री की, उस पर लोगों को कमेंट करके कह रहा है कि आप विनर हैं ए सेवेंटी थ्री के, आप मुझे Telegram पे कॉन्टैक्ट करो, इतना आपको पे करना होगा, जिसके बाद आपको आपका प्रोडक्ट मिल जाएगा। अब ऐसा आप कुछ मत करना, ये सब फेक चल रहा है, फ्रॉड चल रहा है, इसी से आपको बचना है। आपको इसको रिपोर्ट करना है। जितनी जल्दी आप रिपोर्ट करेंगे, जितनी ज़्यादा रिपोर्ट करेंगे, उतनी जल्दी ये चैनल डिलीट होगा। साथ में एक Telegram की भी आईडी मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ भी आपको रिपोर्ट करना है इस आईडी को भी। मुझे मेल पे भी इन्फॉर्म किया जा रहा है कि काफ़ी लोगों के साथ फ्रॉड हो रहे हैं इन आईडीज़ के चक्कर में। Telegram और Youtube दोनों चैनल्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप रिपोर्ट करो इनको। हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में। दोस्तों जब हम कोई भी फ़ोन परचेज करते हैं तो हम देखते हैं कि फ़ोन का ब्रांड कौन सा है, या फिर फ़ोन फ्लैगशिप है या फिर मिड रेंज का है। जबकि हमें एक चीज़ पे और पूरा ध्यान देना चाहिए कि फ़ोन में जो Android UI है वो आपको कौन सा देखने को मिल रहा है, यूज़र इंटरफेस फ़ोन का कैसा है। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे, कौन से यूज़र इंटरफेस के क्या PROS एंड CONS हैं, अपडेट कौन कैसी देता है और किस में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए आपकी प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग, कौन सा आपके लिए परफेक्ट है, सब बताऊंगा। वीडियो को एंड तक ध्यान से देखिएगा। पहले हम बात करते हैं वन प्लस के Oxygen OS के बारे में। अगर आप देखते हैं Oxygen OS, वो पहले के कंपैरिजन में अब काफ़ी चेंज हो चुका है। पहले Oxygen OS बिल्कुल डिफरेंट था, मतलब अपने सेगमेंट का वो बेस्ट यूआई हुआ करता था। अभी भी मैं बोल सकता हूँ one of the best UI में से एक है Oxygen OS। लेकिन अब क्या है कि Color OS का मिक्सचर यहाँ पर हो चुका है और यहाँ पर अब आपको जो चीज़ें मिल रही हैं वो पहले से थोड़ी अलग हो गई हैं। हालांकि एक्सपीरियंस अभी भी आपको वहाँ पर क्लीन होता है, बिल्कुल कोई एड्स ब्लोटर का पंगा नहीं रहता Oxygen OS में। साथ में परफॉर्मेंस यहाँ पर अच्छी मिल जाती है, यूज़ करने में आपको स्टॉक एंड वाली फीलिंग भी यहाँ पर आएगी और कस्टमाइजेशन के सभी जुड़ी ऑप्शंस भी यहाँ पर अवेलेबल रहते हैं। अपडेट्स भी आपको इसमें टाइम से मिल जाते हैं। ये प्लस पॉइंट है Oxygen OS का। और साथ में एप्लीकेशन लॉक वगैरह भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। इससे क्या होगा, आप एप्लीकेशन लॉक लगा लेंगे, फिर आप फिंगरप्रिंट के साथ भी एप्लीकेशन को अनलॉक कर पाएंगे। कोई आपको इसके लिए थर्ड पार्टी ऐप यूज़ नहीं करनी पड़ेगी। अगर मैं बात करता हूँ क्या यहाँ पर हमें कमी देखने को मिलती है, तो देखो आज की डेट में Oxygen OS में हमें बग्स भी देखने को मिल जाते हैं। मतलब जो चीज़ हम पहले सोच भी नहीं सकते थे वो हमें मिलती है अब Oxygen OS में। आपको एक्सपीरियंस यहाँ पर अब उतना प्रीमियम नहीं होता। यूज़ करते करते आपको फील होगा कोई ना कोई हमें डिफरेंट टाइप के बग्स देखने को मिल रहे हैं और सब यहाँ पर अलग अलग बग्स फेस करते हैं। ये मेन इशू है। अब इस चीज़ पे कंपनी काम भी ढंग से नहीं करती है। मतलब मैं ये नहीं कहूँगा कि आपको फ़ोन में बग मिला और आप अपडेट देखकर उस बग को जल्दी से फिक्स किया जाएगा। अपडेट आएगा आपके फ़ोन में, लेकिन एक बग फिक्स होगा, दूसरा बग साथ में आ जाएगा। ये मेन दिक्कत है इस टाइम पे Oxygen OS की।
और अगर आप मिड रेंज का फ़ोन लेते हैं वन प्लस का, या फिर आप कोई फ्लैगशिप फ़ोन ले रहे हैं, दोनों में ही आपको बग्स देखने को मिलेंगे। ये तो कई बार क्या होता है ना, कई ब्रांड में हम अगर मिड रेंज फ़ोन ले रहे हैं तब तो बग्स आते हैं, लेकिन फ्लैगशिप फ़ोन में हमें उतने बग्स देखने को नहीं मिलते हैं। बट यहाँ पर ऐसा आपको नहीं मिलता देखने को। साथ में सिक्योरिटी को लेकर भी यहाँ पर इशू देखने को मिल जाता है, कोई हार्डवेयर लेवल पर सिक्योरिटी इसमें नहीं दी जाती है। डेटा लीक को लेकर भी हम अक्सर न्यूज़ सुनते आ रहे हैं वन प्लस की। यहाँ पर इस चीज़ पे वन प्लस को ध्यान देना पड़ेगा, सिक्योरिटी पे भी वन प्लस को और अच्छे से अभी काम करना पड़ेगा, because one plus के फ़ोन काफ़ी कॉस्टली भी आते हैं। अगर हम इतना पैसा लगा रहे हैं तो हमें चाहिए फ़ोन की सिक्योरिटी भी ज़बरदस्त वाली हो। अगर मैं स्पेशल फीचर की बात करता हूँ तो यहाँ पर आपको जेन मोड मिल जाता है। इसमें क्या होता है, आप एक टाइम सेट कर देंगे अपने फ़ोन में, उस टाइम तक फ़ोन आपका बिल्कुल फ्रीज हो जाएगा। आप फ़ोन में चाहते हुए भी कुछ भी नहीं कर पाएंगे। उनके लिए है जिनको फ़ोन की एडिक्शन हो जाती है ना, और वो चाहते हैं इस टाइम पे हम फ़ोन को यूज़ ना करें, ऐसे में जेन मोड उनकी बहुत हेल्प करता है। पढ़ाई करने वाले बच्चों के लिए भी ये बहुत ही यूज़फुल फीचर है। ये डिफ़ॉल्ट अगर मैं बात करता हूँ user interface में वन प्लस का एक्सक्लूसिव फीचर है, और किसी फ़ोन में हमें फ़िलहाल ये देखने को नहीं मिल रहा। हमारा नेक्स्ट इंटरफेस है वन यू आई, जो कि हमें सैमसंग के स्मार्टफोन्स में देखने को मिलता है। अब वन यू आई अगर हम सिक्योरिटी की बात करते हैं तो सिक्योरिटी के मामले में बहुत ही ज़बरदस्त वाला user interface है एंड्रॉयड की दुनिया में, क्योंकि यहाँ पर नोक सिक्योरिटी मिल जाती है और ये बहुत ही अच्छे से काम भी करती है। और आजकल हमें मिड रेंज से लेकर फ्लैगशिप तक हर तरफ नोक्स का साथ देखने को मिल जाता है। अगर आप वन प्लस का पंद्रह हज़ार वाला फ़ोन ले रहे हैं, वहाँ भी बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है। आपको सिक्योर फोल्डर जैसे ऑप्शन मिल जाते हैं वन यू आई में, और आपको ये यूज़ करने का बहुत ही प्रीमियम एक्सपीरियंस होता है। आपको फ्लैगशिप लेवल के फीचर्स मिड रेंज में भी देखने को मिल जाएंगे। अपडेट्स की बात करते हैं तो सैमसंग में हमें अपडेट्स फास्ट देखने को मिलते हैं, ओ एस अपडेट भी हमें लॉन्ग टर्म तक देखने को मिल जाता है सैमसंग के स्मार्टफोन्स में। साथ में सिक्योरिटी अपडेट को लेकर भी कोई दिक्कत हमें नहीं आती है, और कस्टमाइजेशन के सभी यूजफुल ऑप्शन आपको वन यू आई में मिल जाएंगे। और यहाँ पर भी एड्स वगैरह का पंगा नहीं रहता है। साथ में हाँ, ब्लोटवेयर यहाँ पर होता है, लेकिन उसको आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। ब्लोटवेयर को लेकर मैं कहूँगा दिक्कत है, ये वन सैमसंग को उतने ज़्यादा हमें नहीं देना चाहिए वन यू आई में, अनइंस्टॉल कर सकते हैं, ये प्लस पॉइंट है। बाकी कंप्लीटली कस्टमाइज कर सकते हैं आप वन यू आई को। साथ में कोई लैग वगैरह का इशू यहाँ पर मैंने नहीं देखा, बग्स भी यहाँ पर हमें उतने देखने को नहीं मिलते हैं। अगर मैं आप कॉन्स की बात करता हूँ तो एक तो वही है, ब्लोटवेयर यहाँ पर बहुत सारे होते हैं। दूसरा कौन यहाँ पर है, ऐप लॉक वाला फीचर हमें इनबिल्ट फ़ोन में देखने को नहीं मिलता। हाँ, गुड लॉक का सपोर्ट होता है किसी किसी फ़ोन में, वो यूज़ करके आप एप्लीकेशन लॉक कर सकते हैं, बट वो भी हर फ़ोन में नहीं रहता है। तो मेरे अकॉर्डिंग तो ऐप लॉक हमें फ़ोन में मिलना ही चाहिए था। आज की डेट में काफ़ी लोग यूज़ करते हैं एप्लीकेशन लॉक को। और अगर हम स्पेशल फीचर देखते हैं तो यहाँ पर सैमसंग डेक्स एक बहुत ही अच्छा फीचर है, जो कि आपको सैमसंग के वन यू आई में फ्लैगशिप फ़ोन में देखने को मिल जाता है। नोक सिक्योरिटी, ये भी एक स्पेशल फीचर है सैमसंग का। और आपको ओल्ड जेड लाइफ का ऑप्शन मिल जाता है, सिक्योर फोल्डर इसमें आपको मिलेगा। यहाँ पर आप एक फ़ोन को यूज़ करके दो फ़ोन का मज़ा ले पाएंगे।
ये फीचर कमाल का रहता है वन यूआई में। अब बात करते हैं Realme UI के बारे में। एक बात मैं बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ, मैं यहाँ पर रैंकिंग नहीं दे रहा इन यूआई को, मैं बस आपको हर यूआई के हिसाब से बता रहा हूँ किसके क्या प्रोज एंड कॉन्स हैं। ये मत सोचना जो मैंने पहले बताया वन पे है, दूसरे सेकंड पे है, नंबर टू पे है, ऐसा कुछ भी नहीं है। Realme UI आपको मिलता है यहाँ पर कलर ओएस वाला ही यूआई, उसको थोड़ा सा ट्विक करके दिया गया है Realme UI के नाम से। अब यहाँ पर भी कुछ चीज़ें हैं जिस पे इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है और कुछ यहाँ पर कमाल की चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। एक तो इंटरफेस यहाँ पर स्मूथ रहता है, क्लीन यूआई लगता है अब यूज़ करने में, पहले की तरह ये बल्कि वगैरह फील नहीं होता यूआई इसका। और जो यहाँ पर आपको ब्लोटर वगैरह मिलते हैं उसको भी आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं आराम से। अगर हम पहले से कंपेयर करते हैं तो day by day Realme UI improve होता ही चला जा रहा है। साथ में यहाँ पर ऐप लॉक जैसे फीचर्स इनबिल्ड आपको मिल जाएंगे। यूज़ करने में प्रीमियम फील होता है थोड़ा बहुत Realme UI, ये मैं आपको बोल सकता हूँ। बट अगर हम कॉन्स की बात करते हैं तो एक तो वही है, लॉट्स ऑफ ब्लोटवेयर मिलते हैं आपको Realme UI में। लैग का भी इशू कई बार देखने को मिल जाता है, मतलब आपको स्मूथ फील होगा कई बार फ़ोन यूज़ करने में, लेकिन जब आप फ़ोन में हैवी काम करेंगे या कुछ एप्लीकेशन साथ में लोड कर देंगे तब आपको लैग वगैरह यहाँ पर फील होना स्टार्ट हो जाता है। अगर फ़ोन में प्रोसेसर बहुत ही तगड़ा है फिर भी आपको ये इशू देखने को मिलता है Realme UI में। और कई बार यहाँ पर हीटिंग इशू भी देखने को मिल जाता है, जब हम फ़ोन में कैमरा यूज़ कर रहे हैं या फिर आप गेमिंग कर रहे हैं, थोड़ा आपको फील होगा फ़ोन जल्दी से वार्म होना स्टार्ट हो गया है, जबकि उतनी जल्दी फ़ोन गर्म नहीं होते हैं। हाँ, अगर फ़ोन में अलग से स्पेशल फीचर दे रखा है हीटिंग कंट्रोल करने का, तब थोड़ी दिक्कत नहीं रहती है, लेकिन जनरली अगर हम यूज़ करते हैं Realme UI budget phone में या मिड रेंज फ़ोन में, हमें ये दिक्कत देखने को मिल जाती है। साथ में बैटरी ड्रेन इशू भी यहाँ पर देखने को मिलता है। अगर आपके फ़ोन में पैंतालीस सौ एम एच बैटरी है तब आपको लगेगा ये आप चार हज़ार एम एच की बैटरी यूज़ कर रहे हैं, थोड़ा ड्रेन फास्ट रहता है Realme UI में। वही है, फ़ोन थोड़ा हीट प्रोड्यूस करेगा तो बैटरी भी जल्दी ड्रेन हो जाएगी। अब इस पर Realme को काफ़ी काम करना पड़ेगा। अगर हम स्पेशल फीचर की बात करते हैं तो Realme UI में ओमोजी करके आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप अपना खुद का कस्टमाइज थ्री डी अवतार बना सकते हैं कस्टम स्पेसिफिकेशंस के साथ। अब ये भी फीचर दोस्तों कमाल का है, ऐसी फीचर हमें आईफोन में पहले देखने को मिलता था, अब आपको Realme UI में भी देखने को मिल रहा है। सिक्योरिटी का इशू यहाँ पर भी हमें मिल जाता है, मतलब उतना सिक्योर नहीं लगा मुझे Realme UI, क्योंकि यहाँ भी हार्डवेयर लेवल पर कोई सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं करवाई जा रही है। अगर हम Realme UI देखते हैं या फिर ColorOS देखते हैं, दोनों में ज़्यादा डिफरेंस हमें देखने को नहीं मिलता। हाँ, थोड़े बहुत बग्स को लेकर डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। थोड़ा मुझे कम स्टेबल लगा ColorOS Realme UI के कंपेरिजन में। साथ में जो फीचर्स हैं वो आपको कमाल के मिल जाते हैं ColorOS में। कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो आपको Realme UI में नहीं मिलते, बट ColorOS में एक्सक्लूसिव वो फीचर्स काम करते हैं। हाँ, अपडेट्स यहाँ पर थोड़ी फास्ट रहते हैं ColorOS की। कस्टमाइजेशन के तो इतने ऑप्शंस हैं कि आपको मज़ा आ जाएगा यूज़ करने का। मैंने डेडिकेटेड वीडियो भी की हुई है जहाँ पर मैंने बताया ColorOS के यूनिक फीचर्स के बारे में, वो भी आप चेक कर सकते हैं वीडियो। और यहाँ पर मैंने देखा हीटिंग इशू कम हमें मिलता है ColorOS में। जैसे मैंने कहा ना Realme UI में हीटिंग इशू है, बट यहाँ पर ऐसी दिक्कत नहीं है। और डे बाय डे अगर हम देखते हैं ना, हर जनरेशन में काफ़ी सारे न्यू फीचर ऐड होते हैं ColorOS में।
अपडेट पॉलिसी इनकी काफ़ी मुझे सही लगी है। और ऐप लॉक का फीचर यहाँ पर भी आपको इनबिल्ट मिल जाएगा। सिक्योरिटी अलग से यहाँ पर भी प्रोवाइड नहीं करवाई जा रही है। बाकी अगर हम स्पेशल फीचर की बात करते हैं तो कलर ओएस में आपको 67 लैंग्वेजेस का सपोर्ट मिल जाता है। अभी जो न्यू अपडेट आया था कलर ओएस का, वहाँ पर ये फीचर ऐड हो गया था। काफ़ी आसानी से आप ट्रांसलेट यूज़ कर सकते हैं कलर ओएस में। इतनी लैंग्वेज हैं कि आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, कहीं भी आप रहते हैं आपकी लैंग्वेज यहाँ पर आपको मिल जाएगी। अब बात करते हैं फन टच ओएस के बारे में, जो कि आपको वीवो और आईकू के फ़ोन में देखने को मिल जाता है। अब देखो आईकू और वीवो इन दोनों में सेम यूआई है, पहले अलग था आईकू का, बट इस टाइम पे यूआई बिल्कुल सेम हो चुका है। अब यहाँ पर बहुत सारे आपको कस्टमाइजेशन के ऑप्शन मिल जाते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। और यूआई दिखने में भी बहुत ही क्लीन फील होता है और यूज़ करने में आपको फास्ट भी लगेगा, कोई ऐसा नहीं लगेगा आपको कि आप स्लो या हैवी यूआई यूज़ कर रहे हैं। और अगर हम पहले से कंपेयर करते हैं तो काफ़ी इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिली है फन टच ओएस में। ऐप लॉक का फीचर इनबिल्ट यहाँ पर अवेलेबल है, ये भी एक प्लस पॉइंट है। अगर हम कमी की बात करते हैं तो एक तो अपडेट को लेकर यहाँ पर दिक्कत देखने को मिलती है। अपडेट पॉलिसी जैसे मैंने कहा है ना, आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, कोई बग आ गया फ़ोन में कि कब ये बग फिक्स किया जाएगा, लंबा इंतज़ार करना पड़ सकता है आपको। और कुछ टाइम जब आप फ़ोन को यूज़ करेंगे और कोई फ़ोन में अपडेट आया तब आपको बग्स भी नोटिस हो जाएंगे फ़ोन में, कुछ ना कुछ छोटे छोटे बग्स देखने को मिल जाते हैं। वो बग्स इतनी आसानी से फिक्स नहीं किए जाते हैं। माइनर ऐप क्रैशिंग प्रॉब्लम भी बहुत ही इरिटेट करती है फन टच ओएस में। ब्लोटवेयर भर भर के आपको देखने को मिलते हैं और साथ में सिक्योरिटी यहाँ पर भी अलग से प्रोवाइड नहीं करवाई जा रही है। अगर हम स्पेशल फीचर की बात करते हैं तो अल्ट्रा गेमिंग मोड ये फ़ोन सपोर्ट करता है। गेमिंग करते करते आप picture and picture mode use कर सकते हैं, जहाँ पर आप मल्टीटास्किंग बहुत ही आसानी से कर पाएंगे, आपको गेम बिल्कुल बंद नहीं करनी पड़ेगी। ये प्लस पॉइंट है ultra gaming mode Funtouch OS का। मैसेज चैट आपको करनी हो गेमिंग के टाइम पे, सब कुछ यहाँ पर बहुत ही ईजी हो जाता है। फ्लोटिंग विंडो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अब बात करते हैं मोटोरोला के बारे में। देखो जो मोटोरोला का user interface है वो बहुत ही क्लीन और एड्स फ्री हमें देखने को मिलता है। कोई भी फालतू के ब्लोटवेयर यहाँ पर देखने को नहीं मिलते हैं। पहले कहा जाता था कि जो इस तरह का यूआई होता है वहाँ पर हमें बग्स देखने को नहीं मिलते, क्या यहाँ पर भी ऐसा है? देखो स्टेबिलिटी यहाँ पर हमें मिलती है। अगर फ़ोन आपका नया है, सही से काम कर रहा है, काफ़ी स्टेबल आपको ये लॉन्ग टर्म यूज़ तक लगेगा। बट कई बार आपको यहाँ पर बग्स देखने को मिलेंगे और ये चीज़ आप मोटोरोला के बजट से लेकर फ्लैगशिप फ़ोन तक फील कर पाएंगे। अपडेट को लेकर भी यहाँ पर मोटोरोला थोड़ा स्लो लगा मुझे। ऐसा नहीं है फ़ोन में बग्स आया आपका बग्स फटाफट फिक्स हो जाएगा, लंबा इंतज़ार यहाँ पर भी आपको करना पड़ेगा अपडेट का। और कोई यहाँ पर एक्स्ट्रा फीचर हमें देखने को नहीं मिलते हैं। जो फीचर्स हैं, जो स्पेशल फीचर्स हैं, वो हम काफ़ी टाइम से यूज़ करते आ रहे हैं मोटोरोला के स्मार्टफोन्स में। ऐप लॉक आपको इनबिल्ट यहाँ पर नहीं मिलता और कई बार जो बग्स आते हैं ना, तब आपको फ़ोन में लैग वगैरह देखने को मिल जाता है। मतलब अगर फ़ोन का प्रोसेसर आपको 870 भी मिल रहा है ना तो भी आपको फील होगा कि फ़ोन जिटरीनेस या लैग आ रहा है फ़ोन में। सिक्योरिटी को लेकर मोटोरोला अब काफ़ी सही हो चुका है। आपको यहाँ पर थिंक शील्ड सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाई जाती है और मोटोरोला और सैमसंग ये दो फ़ोन ऐसे हैं इंडियन मार्केट में जहाँ पर आपको हार्डवेयर लेवल पर सिक्योरिटी दी जा रही है। बाकी सब प्रोवाइड करवा रहे हैं सॉफ्टवेयर लेवल पर, बट हार्डवेयर लेवल पर सैमसंग नॉक्स और मोटोरोला थिंक शील्ड सिक्योरिटी ये दो बहुत ही पॉपुलर हैं इस टाइम पे। और मोटोरोला के बजट फ़ोन में भी हमें अब थिंक शील्ड सिक्योरिटी देखने को मिलती है, ये प्लस पॉइंट है। अगर हम स्पेशल फीचर की बात करते हैं तो आपको मोटो करके एक ऐप मिल जाएगी मोटोरोला के स्मार्टफोन में, जहां पर आपको ज़बरदस्त वाले जेस्चर्स मिलेंगे, जैसे कि फ़ोन को शेक करके आप कैमरा ऑन कर पाएंगे, फ्लैश लाइट ऑन कर पाएंगे। ऐसे ऐसे कई फीचर हैं जो आपको मिलते हैं मोटो की ऐप में। ये मुझे फीचर्स काफ़ी यूज़फुल लगते हैं। अब बात करते हैं MIUI के बारे में। देखो यार, MIUI का क्या है कि अगर हम पहले से कंपेयर करते हैं तो यहाँ पर भी हमें मेजर इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। डे बाय डे आपको लगेगा MIUI improve होता जा रहा है। जो MIUI 13 आया है ना, वहाँ भी हमें बहुत सही चीज़ें देखने को मिल रही हैं। कस्टमाइजेशन भर भर के आपको देखने को मिल जाएगी MIUI में। अगर कभी बताऊं मैं आपको तो यहाँ पर उसकी लिस्ट भी छोटी नहीं है। लॉट्स ऑफ ब्लोटवेयर मिलते हैं आपको MIUI में, और कई तो ऐसे भी है जिनको आप अनइंस्टॉल नहीं कर पाएंगे, बट ज़्यादातर हैं जो आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। ये अच्छी बात है। एड्स की दिक्कत देखने को मिलेगी, मतलब कई बार तो आप इरिटेट हो जाओगे, इतनी एड्स की प्रॉब्लम आती है MIUI में। हाँ, कभी-कभी आपको लगेगा कोई एड्स नहीं आ रही है, बट जब आएंगी तब तो बुरा हाल हो जाएगा। और डेटा कलेक्शन को लेकर भी कई बार हम न्यूज़ सुन चुके हैं MIUI की, यहाँ भी अलग से सिक्योरिटी आपको नहीं प्रोवाइड करवाई जा रही है हार्डवेयर लेवल पर। स्टेबिलिटी इशू यहाँ पर देखने को मिलता है, बिल्कुल स्टेबल नहीं है MIUI। कई बार लगेगा अच्छा काम कर रहा है और कई बार आपको दबा के बग्स देखने को मिल जाएंगे। एक चीज़ मैंने अच्छी देखी है, अगर आप MIUI का बजट फ़ोन ले रहे हैं या मिड रेंज फ़ोन ले रहे हैं, वहाँ पर आपको फील होगा कि बग्स आ रहे हैं फ़ोन में, मज़ा नहीं आ रहा है यूज़ करने का। बट अगर आप Xiaomi का फ्लैगशिप फ़ोन ले रहे हैं, वहाँ पर MIUI बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है। ये पता नहीं क्यों हमें फ़र्क देखने को मिल जाता है। Redmi, Xiaomi, Mi सब में हमें MIUI देखने को मिलता है, साथ में पोको में भी हमें MIUI देखने को मिल जाता है। और पोको में भी आप चेक करेंगे दबा के बग्स हमें देखने को मिलते हैं। मैंने कल ही आपको बताया था पोको एस फोर प्रो के बारे में कितने बग्स हैं इस स्मार्टफोन में। स्पेशल फीचर की अगर हम बात करते हैं तो कंट्रोल सेंटर आपको यहाँ पर मिल जाएगा, जहाँ से आप काफ़ी कुछ कंट्रोल कर पाएंगे। हालांकि कोई ऐसा यहाँ पर फीचर नहीं है जो मैं कहूँ कि बिल्कुल ज़बरदस्त हो गया MIUI का। आज का हमारा लास्ट यूआई है पिक्सल यूआई। अब देखो यार, अगर आपको स्टॉक एंड्रॉइड यूज़ करना है तो ये है सबसे best user interface. Stock Android का क्लीन एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर मिल जाएगा। जो बाकी है ना वो आपको स्क्रीन देते हैं स्टॉक एंड्रॉइड की, बट एक्चुअल में वो स्टॉक एंड्रॉइड नहीं रहता, चाहे वो मोटोरोला हो या फिर माइक्रोमैक्स के स्मार्टफोन्स हों। अब यहाँ पर क्या है कि चीज़ें यहाँ पर भी काफ़ी अच्छी हैं, लेकिन कमियाँ आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाती हैं। एक तो यहाँ पर कुछ आपको एक्सक्लूसिव फीचर मिल जाएंगे जो आपको किसी और यूआई में देखने को नहीं मिलते हैं। एंड्रॉइड 12 के जो मेन मेन फीचर्स हैं वो सारे आप यहाँ पर यूज़ कर पाएंगे। मतलब एंड्रॉइड 12 नहीं, अगर आप एंड्रॉइड 11 यूज़ कर रहे हैं तो उसके फीचर आपको सारे मिल जाएंगे यहाँ पर। इनबिल्ड काफ़ी कुछ आपको देखने को मिल जाएगा, आपको फील ही नहीं होगा कि आपको अलग से कस्टमाइजेशन की यहाँ पर ज़रूरत है।
लेकिन अगर हम कस्टम यूआई से कंपेयर करेंगे तो बहुत ही कम फीचर्स आपको मिलते हैं स्टॉक एंड्रॉयड में। इतने सारे फीचर्स होते हैं कस्टम यूआई में जो आप यहाँ पर यूज़ नहीं कर सकते हैं। हाँ, मेन मेन चीज़ें सब आपको यहाँ पर मिल जाती हैं और आपको ब्लोटवेयर फ्री यूआई यहाँ पर मिलता है। कोई भी एक्स्ट्रा ऐप्स या फिर एड्स का पंगा यहाँ पर देखने को नहीं मिलता। ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। अपडेट्स यहाँ पर फास्ट रहते हैं, ये भी एक बहुत सही बात है, because update अगर आते रहेंगे फ़ोन में, सिक्योरिटी भी फ़ोन की अच्छे से बनी रहेगी। सिक्योरिटी पैच फ़ोन का अपडेट होता रहेगा तो बेस्ट सिक्योरिटी और एआई बेस्ड फीचर्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। यूज़ करने में आपको फील होगा कि आपको बिल्कुल बोरिंग सा यूआई लग रहा है, लेकिन एक्चुअल में वो आपको बिल्कुल क्लीन यूआई देखने को मिलता है। मतलब वही है, क्लीन एक्सपीरियंस चाहिए तो कुछ तो आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना ही पड़ेगा, और वो करना पड़ रहा है एक्स्ट्रा फीचर्स को लेकर। पहले कहा जाता था अगर आपके पास स्टॉक एंड्रॉइड है तो यहाँ पर हमें बग्स देखने को नहीं मिलते हैं, बट फिलहाल ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ भी हमें भर भर के बग्स देखने को मिल जाते हैं पिक्सल यूआई में, और ऐप लॉक जैसे फीचर्स आपको इनबिल्ट यहाँ पर नहीं मिलेंगे। हाँ, यह है कि जब यहाँ पर बग्स आते हैं उनको फिक्स भी जल्दी से कर दिया जाता है अपडेट की मदद से। ये तो कुछ एंड्रॉइड यूआई। अब आप बताना मुझे कमेंट्स में इनमें से आपका फेवरेट यूआई कौन सा है। अगर आपको इनमें से यूआई को रैंकिंग देनी हो तो आप कैसे रैंकिंग देंगे, वन पे कौन सा आएगा, लास्ट पे कौन सा आएगा, बताना मुझे कमेंट्स में। मुझे उम्मीद है आपको कुछ हेल्प मिलेगी आज की वीडियो से। अगर आपको हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.